दोस्तु से बढ़ा महासागर प्रसांत महासागर यानि कि पैसेफिक ओशियन, दूसरा है अटलान्टिक महासागर और तीसरा है हिंद महासागर यानि कि इंडियन ओशियन और चोथा है दचनी महासागर और पांचवा और सबसे छोटा महासागर है आर्केटिक महासागर दुस्तो साइन्स के छितर में हम मानों ने काफी तरक्य कर ली है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी इसके बावजूद भी हम मानों इस विसाल समुदर की अभी तक केवल 20% हिस्से का ही गहन अधन कर पाए है इस समुदर की असिम गहराईयों में अभी भी तक्रीबन 80% हिस्षा हम मानों से बिलकुल अंजान है यानि की महासागरों के गहराईयों में आज भी कई सारे ऐसे रहस चुपे हुए हैं जिससे हम मनश आज भी अंजान है और ऐसे ही एक रोचक एवन कलपनाओं का हिस्सा है हिंद महासागर दोस्तो हिंद महासागर विश्व के 5 महासागरों में प्रसांत महासागर और अटलांटिक महासागर के बाद दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा महासागर है जो कि पिर्थुवी के कुल छेत्रफल के 7% हिस्थे में फैला हुआ है दोस्तो आपको यह बाज जानकर आश्चरिय होगा, फूरी पिर्थवी के सता पर जितना भी पानी मौजूद है, उसका तकरीबन 20% हिस्सा अकेले हिंद महासागर में ही मौजूद है दोस्तो इस महासागर का सबसे खास बात यह है कि इसका नाम हमारे प्यारे देश हिंदुस्तान के नाम पर पड़ा है, यह दुनिया का एक मात्र महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर पड़ा है, दोस्तो संस्कृत के पुस्तक में इसे रतनाकर के नाम से बुलाये ज जाता है जिसका अर्थ होता है रत्न उत्पन करने वाला महासागर वैसे आपको यह भी बताता चलू हिंदू ग्रंत में इस महासागर को हिंदू महासागर के नाम से भी जाना जाता है वैसे आपने यह भी सुना होगा कि हिंद महासागर को सबसे युवा महासागर भी कहा जात यानि कि हिंद महासागर का पानी कभी-कभी इतना गर्म हो जाता है कि इसका टेंपरेचर 36 दिगरी तक पहुंच जाता है। अधिक्तम गहराई 8,047 मिटर है। दोस्तो यू तो इस महासागर में हजारों दीप मौजूद हैं लेकिन इन में से सबसे बड़े द्यूब मेड़ागासकर और शलंका है। दोस्तो हिंद महासागर का फैलाओ भारत की पसिम में अफरिका तक तो पुरु में इंडोनीशिया और आस्ट्रेलिया की सीमाओं तक फैलाओ हुआ है। दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं महासागरों में पानी का बहाओ हमिसा एकी दिसा में होता है। इसके अलावा विश्व की दो सबसे बड़ी नदियां ब्रह्मा पुत्र और गंगा हिंद महासागर में जाकर मिलती है। यह नदिया 2000 किलो मिटर दूर हिमाले परवत माला से रेत और मिटी लाकर समुद्र में जाकर डालती है। जिनसे नदियों के मुहाने के आगे महासागर में अनेको टापू बन जाते हैं। इन में से कई ऐसे दूप भी बन जाते हैं जिनकी प्रक्रतिक सुन्दरता विस्व में और कहीं नहीं देखी जा सकती है। जो कि परेटों के लिए मुख्य आकरसक का किंदर बना हुआ है। ऐसे तो हिंद महासागर की सीमाएं 40 देशों को छूती हैं और इनके तटों पर विस्व की 40% आवादी बसती हैं। साथ ही विस्व की वैपार का दो तिहाई हिस्सा और संपूर्ण मालवाहक का एक तिहाई हिस्सा केवल हिंद महासागर से होकर ही गुजरता हैं। जो की देशों की अर्थवैस्था को मजबूत बनाये रखने में अहम भूमिका निभाती हैं। जो की वैपार का निभाती हैं।